नमस्कार दोस्तों, REET 2022 अगर आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इस वीडियो में अपन बात करेंगे आपको एग्ज़ाम में कौन-कौन सी गलतियों से बचना है, कौन-कौन सी गलती आपको एग्ज़ाम में नहीं करनी है, क्योंकि 10% कैंडिडेट ऐसे हैं जो कि एग्ज़ाम से इसलिए बाहर हो जाते हैं क्योंकि वो या तो ओ एम आर शीट भरने में गलती करते हैं या फिर और कौन-कौन सी गलतियाँ हैं जो आपको कल एग्ज़ाम में बैठते समय नहीं करनी है, उन सब के बारे में अपन इस वीडियो में बात करेंगे। तो जल्दी से मैं वीडियो को समाप्त करना चाहूँगा, इसलिए जल्दी से अपन बात कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहले तो आपको एग्ज़ाम सेंटर के ऊपर टाइम से पहुंच जाना है। समय जो है वो बहुत ज़्यादा कीमती है। अगर आप एग्ज़ाम के ऊपर टाइम से नहीं पहुंचेंगे एग्ज़ाम सेंटर पर तो आप हड़बड़ाहटी में रहेंगे और हो सकता है कि आपका जो दिमाग है वो दूसरी जगह डाइवर्ट हो जाए। इसलिए ज़रूरी है कि आपको एग्ज़ाम सेंटर के ऊपर सुबह टाइम से पहुंच जाना है, क्योंकि अगर 9 बजे एंट्री बंद हो रही है तो आपको कम से कम 8 बजे एग्ज़ाम सेंटर के ऊपर पहुंच जाना है। तो ये तो एग्ज़ाम सेंटर के ऊपर पहुंचने की बात हो गई। उसके बाद में अपन बात करते हैं एग्ज़ाम हॉल में एंटर करने के बाद में जब आपको पेपर दिया जाएगा तो पेपर देते ही आपको क्या काम करना है, सबसे पहले आप सुनिए। ओ एम आर शीट आपको निकालने के लिए कहा जाएगा और वो ओ एम आर शीट आपको भरने के लिए कहा जाएगा। तो उस ओ एम आर शीट को ध्यान से पढ़ना है। अरे बहुत से स्टूडेंट ये सोचते हैं कि जल्दबाजी में उसको भरते हैं और ये सोचते हैं कि जल्दी से अपन पेपर कर लें। इसमें जो एस एस टी वाले अभ्यर्थी हैं उनके तो मैथ के क्वेश्चन भी नहीं आने वाले हैं, हालांकि जो बायोलॉजी वाले हैं, मैथ वाले हैं, उनके तो आने वाले हैं, लेकिन फिर भी ढाई घंटे का जो टाइम होता है वो बहुत होता है। अगर आप ओ एम आर शीट को भरने में गलती कर देंगे तो बाद में आपका जो पूरा एग्ज़ाम है, आपके आने का जाने का, जितनी भी आपने मेहनत की है 5-7 महीने 12 महीने, वो सारी ख़राब हो जाएगी। इसलिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि ओ एम आर शीट को भरा जाए। आपको 5 मिनट दिए जाते हैं ओ एम आर शीट को भरने के लिए, उसके बाद में एक घंटा बचता है और उसके बाद में आपको पेपर को खोलना होता है। तो उस 5 मिनट की जगह अगर आप 10 मिनट भी लगा देते हैं तो भी कोई बड़ा इश्यू नहीं है। ओ एम आर शीट भरने के बाद में आपको पेपर ओपन करना है और पेपर ओपन करने के बाद में सबसे पहला काम आपको क्या करना है वो ध्यान से सुनिए। देखिए, आपके पास में इस तरीका का पेपर होगा। आपको सबसे पहले पेपर को देख लेना है, कहीं से कटिंग वगैरह नहीं है, वो चीज़ तो नॉर्मल आप सभी को पता है, आप देख लेंगे। आपको क्या करना है, सबसे पहले तो जो सीडीपी का पार्ट आएगा, शिक्षा मनोविज्ञान का जो पार्ट आएगा, सबसे पहले आपको जैसे क्वेश्चन के मतलब पेपर के स्टार्टिंग में शिक्षा मनोविज्ञान से ही पेपर शुरू होता है, तो आपको उसके ऊपर टिक कर लेना है, यानी कि कौन-कौन से क्वेश्चन आपको करने हैं, कौन-कौन सी लैंग्वेज आपने सेलेक्ट की है, सबसे पहले आपको वो चूज़ कर लेनी है। क्योंकि आप एक पार्ट को अगर पहले करने लग जाएंगे तो आपका जो दिमाग है वो उन 30 क्वेश्चनों में उलझा हुआ रहेगा। उसके बाद में अगर आप पेपर को पलटेंगे, जैसे दूसरा पेज निकालेंगे और भाषा फर्स्ट, अब देखिए सबसे पहले बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं जो कि एग्ज़ाम फॉर्म उन्होंने भरा था, तो जैसे लैंग्वेज फर्स्ट थी वो आप सभी ने लगभग हिंदी दी होगी, लैंग्वेज जो सेकंड है वो मैं मानता हूँ कि या तो इंग्लिश दी है या फिर संस्कृत दी है। लेकिन बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं जो कि एग्ज़ाम फॉर्म भरते समय ध्यान नहीं देते हैं। वो सोचते हैं कि एग्ज़ाम फॉर्म भरा था उसमें अपन ने संस्कृत दे दी और जो एग्ज़ाम फॉर्म भरने वाला जो ई मित्र वाला संचालक है वो वहाँ पर इंग्लिश लिख देता है। इसलिए सबसे पहले आपको अपने परमिशन लेटर में देखनी है दोनों भाषाएँ। अगर वहाँ पर आपको लैंग्वेज फर्स्ट में हिंदी है और लैंग्वेज सेकंड में अगर संस्कृत है तो संस्कृत के ही क्वेश्चन आपको करने हैं। भले ही आपने अगर तैयारी इंग्लिश की की है तो भी वो कोई मायने नहीं रखता। आपके परमिशन लेटर में जो भाषा लिखी गई है आपको ओ एम आर शीट में आपके पेपर में वही क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं, क्योंकि आपकी जो मार्किंग होगी वो O M R sheet computer से जांच होगी और वो उन्हीं क्वेश्चन को जांच करेगा जो आपके एडमिट कार्ड में मेंशन है, जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय भरी थी। अब देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, जो आपका पेपर है उसमें जो सीडीपी वाला पार्ट है उसके ऊपर आपको टिक कर लेना है। उसके बाद में पेपर को पलटना है और वहाँ पर देखिए लैंग्वेज फर्स्ट, लैंग्वेज फर्स्ट में जहाँ पर हिंदी लिखा हुआ होगा, लैंग्वेज फर्स्ट में जहाँ पर हिंदी लिखा हुआ होगा उस वाले पार्ट के ऊपर आपको टिक कर लेना है और पेपर जो है उसको थोड़ा सा मोड़ लेना है ताकि आप बाद में हड़बड़ाहट में जो दूसरा लैंग्वेज है उसको कहीं सेलेक्ट ना कर लें, ठीक है। अब मैं ये नहीं कह रहा कि केवल हिंदी को ही सिलेक्ट करनी है, आपने जो भी लैंग्वेज फर्स्ट में भाषा भरी है उसको सेलेक्ट कर लेना है और पेपर जो है उसको कोने से मोड़ देना है ताकि वो पहले वाले जो सीडीपी वाले क्वेश्चन है वो तीस क्वेश्चन करने के बाद में आपको पता चल जाए कि आगे अपन को ये क्वेश्चन करने हैं। उसके बाद में लैंग्वेज जो सेकंड है जो भी आपने चूज़ की है, चाहे वो इंग्लिश है या वो संस्कृत है, आपको सबसे पहले वो निकाल लेना है पेपर का हिस्सा और उसके ऊपर ऐसे टिक कर देना है और उस पेपर के कोने को भी थोड़ा सा मोड़ देना है, ठीक है। तो पेपर को तीन चार जगह से सबसे पहले आपको मोड़ना है। उसके बाद में आगे जो एसएसटी वाले कैंडिडेट हैं वो एसएसटी वाले क्वेश्चन निकालेंगे और जो मैथ वाले कैंडिडेट हैं वो मैथ के क्वेश्चन निकालेंगे और वही प्रक्रिया ऊपर टिक लगाएंगे। और जो पेपर का कॉर्नर है मैथ वाले मैथ का और एसएसटी वाले एसएसटी वाले क्वेश्चन का ऊपर का जो कॉर्नर है उसको थोड़ा सा मोड़ देना है। देखिए ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि एग्जाम में अपन क्वेश्चन सोल्व करते हैं ना तो इन चीज़ों का अपन ध्यान नहीं रखते। घर आते हैं उसके बाद में देखते हैं अरे यार भाषा फर्स्ट तो अपन ने ये चूज़ की थी, भाषा सेकंड ये चूज़ की थी और ओएमआर शीट में गोले जो हैं वो किसी दूसरे भाषा के भराते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा इश्यू है कैंडिडेट के साथ में देखा गया है। तो आपको इस तरीके की चीज़ों से बचना है, बिल्कुल भी ऐसी गलती नहीं करनी है। और सबसे बड़ी बात, ये चीज़ आपने कर ली, उसके बाद में आपको जो क्वेश्चन है, देखिए पेपर में दो टाइप के क्वेश्चन आते हैं। एक जो क्वेश्चन है वो आते हैं तथ्यात्मक, ठीक है, और दूसरे जो क्वेश्चन आते हैं वो आपके अवधारणात्मक क्वेश्चन आते हैं, यानी कि कंसेप्चुअल जो क्वेश्चन आते हैं। तो सबसे पहले आपको तथ्यात्मक क्वेश्चन है वो सोल्व करने हैं, उसके बाद में कंसेप्चुअल जो क्वेश्चन है वो सोल्व करने हैं। तो सबसे पहले आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन है, सभी जो पार्ट है, चाहे वो सीडीपी का हो, चाहे भाषा फर्स्ट का हो, चाहे भाषा सेकंड का हो, सभी पार्ट में आपको सबसे पहले जो तथ्यात्मक क्वेश्चन है, फैक्चुअल प्रश्न है, वही आपको हल करने हैं। क्योंकि इससे होता क्या है कि आपका जो समय है वो बचेगा। क्योंकि तथ्यात्मक क्वेश्चन में अपन को पता है जो क्वेश्चन अपन को आता है वो आता है और जो नहीं आता है वो बिल्कुल नहीं आता है, क्योंकि तथ्य के ऊपर आधारित वो होता है और ऐसे क्वेश्चन को करने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता है। और जो अवधारणात्मक क्वेश्चन आते हैं, कंसेप्चुअल क्वेश्चन, उसको आपको एक बार के लिए छोड़ देना है। लास्ट में जब आपके पास में टाइम रहेगा तब आपको वो क्वेश्चन करने हैं और टाइम आपके पास में बिल्कुल बहुत रहेगा, ढाई घंटे है वो बहुत होते हैं 150 क्वेश्चन करने के लिए। तो उसके बाद में आपको ये क्वेश्चन करने हैं। तो पेपर को सोल्व करते समय आपको बिल्कुल भी झिझक है वो अपने मन में नहीं लेनी है। पेपर जो है वो बिल्कुल ही इजी आएगा और आपके लेवल का आएगा, जो आपने तैयारी की है उसी में से पेपर आएगा। अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके वो भी पूछ सकते हैं। सभी विद्यार्थी, आपने जो पढ़ा है, जो आपने पढ़ा है आपको केवल उसी के ऊपर विश्वास रखना है, वही एग्ज़ाम में आएगा। एग्ज़ाम में कुछ एक्स्ट्रा नहीं आने वाला है। आपने Reet 2021 का पेपर देखा होगा, कितना इजी वो पेपर आया था, और ये तो केवल एक पात्रता परीक्षा है 2022 में इस बार। तो आप खुद इस बात का आइडिया लगाओ कि इतना जो हार्ड पेपर है वो नहीं आने वाला है। अगर R S M S S B board paper बनाता तो भी अपन ये सोचते हैं कि जो पेपर का लेवल है वो थोड़ा कठिन आता, लेकिन जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड है उसका ये हमेशा से ही ये रूटीन रहा है कि वो जो पेपर का लेवल है वो इतना ज़्यादा हार्ड नहीं बनाता है। टेंथ और जो ट्वेल्थ की जो बुक्स हैं आपकी, उन्हीं में से पेपर आने वाला है। और अगर अभी भी आपके पास में टाइम है तो जो टेंथ के बाद में इलेवंथ और जो ट्वेल्थ की जो बुक्स हैं शिक्षा मनोविज्ञान की, उसमें लास्ट में जो क्वेश्चन आपको दे रखे हैं, एक बार आप उन क्वेश्चन को ज़रूर पढ़ के चले जाना। हो सकता है कि उनमें से क्वेश्चन है वो हूबहू उठा लिए जाते हैं, तो एक बार आप उन क्वेश्चन की रीडिंग फिर से कर लेना। नया अभी आपको कुछ भी पढ़ना नहीं है, रात को आराम से चैन की नींद लेनी है ताकि सुबह फ्रेश माइंड से नहा धोकर आप एग्ज़ाम दे पाएँ। तो इसी शुभकामनाओं के साथ में इस वीडियो को हम समाप्त करते हैं। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में आप शेयर ज़रूर कर देना ताकि ये जो कुछ ज़रूरी Tips हैं उनका वो भी फ़ायदा उठा सकें और एग्ज़ाम में जो बेवजह गलतियाँ होती हैं वो करने से वो बचें। इसी उम्मीद के साथ में इस वीडियो को समाप्त करते हैं और हम आशा करते हैं कि आप सभी ये जो रीट की पात्रता परीक्षा है इसको पास कर पाएँ और जो मुख्य परीक्षा है उसकी आप सभी तैयारी में जुट जाएं। धन्यवाद।